हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे feg02 का जून 2023 का सॉल्यूशन, ठीक है। इसका मैंने क्वेश्चन नंबर 1 बना के दे दिया है और आज हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2। तो ये क्वेश्चन बोल रहा है write a paragraph of about 200 words on any one of the following, ठीक है। तो पैराग्राफ लिखने बोल रहा है, ये इसमें भी आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 1 में भी चार ऑप्शन दिया हुआ था, कंपोजिशन लिखने बोला था, तो इसमें यही सब आता है, ठीक है। आपको कोई टॉपिक दे देगा उसके बारे में लिखना है। अब मैं अगर ऐसे थोड़ा साइड होके बोलूँ ना English इससे, तो आपको जो टॉपिक दिया ना उस पर लिखना शुरू कर दीजिए। भूल जाइए क्या है, पैराग्राफ है, कॉम्पोजिशन है, क्या लिखने बोल रहा है। आपको वो टॉपिक दिया हुआ है उस पर लिखना स्टार्ट कर दीजिए, जो जो आपको आता है शुरू हो जाइए, क्या है, कैसे है, क्यों है, सब कुछ, ठीक है। तो जैसे इसमें 200 वर्ड्स का बोला है तो आपको 200 वर्ड्स के ही आसपास लिखना है। 210 लिखिए, 220 लिख दीजिए, 200 का 300 मत कर दीजिएगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ। और हाँ, लिखने का तरीका थोड़ा स्पेस दे दे के लिखिएगा, वर्ड्स के बीच में स्पेस होना चाहिए, इस तरह से लिखिएगा एकदम, ठीक है। 10 मार्क्स का क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है what I like about my family, ठीक है, enjoying leisure time, the importance of daily exercise, the writer whose books I enjoy reading, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो मैंने लिखा है ऑप्शन, देखिए मैंने भी एकदम सिंपल सुना है, आप लोग भी मेजोरिटी लोग यही सुनते हैं, what I like about my family, है ना। तो मैंने इसके बारे में यहाँ पे देखिए पैराग्राफ लिख दिया है 200 वर्ड्स के पर, ठीक है। तो आप भी इसको एकदम आराम से लिख सकते हो। तो देखिए मैंने क्या लिखा है, मैं पूरा पढ़ के नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको हल्का से ये दे देता हूँ। तो what I adore most about my family is the profound sense of unity and unconditional love that envelop us. Our home is not merely a physical space, it's have it's heaven where we shared experience and enduring connection and woven into, into the very fabric of our existence, ठीक है। तो इसी तरह से क्या है family, what I like about my family. तो पहले आप फैमिली के बारे में शुरू कर दीजिएगा कि फैमिली क्या है, आपको फैमिली क्यों पसंद है, आपकी फैमिली में कौन-कौन है, पूरा लिख दीजिएगा, जो आपको जैसे आप सोचते वही, आपके फैमिली में कौन-कौन है, यही से शुरू कर दीजिएगा। मेरे फैमिली में इतने लोग हैं, मदर फादर ब्रदर सिस्टर, है ना, या फिर आपके दादा दादी नाना नानी रहते हैं तो वो भी लिख दीजिएगा। और उनके फिर उनके बारे में एक एक के बारे में हल्का हल्का डिटेल दे दीजिएगा। 200 वर्ड्स तो ऐसे ही हो जाएंगे, आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा थोड़ी दिमाग लगाना है। आपको English लिखने आता है तो हो गया, ये पेपर कुछ है ही नहीं, मैंने फर्स्ट वीडियो में बोला था, एकदम कुछ नहीं है, एकदम ईजी, ठीक है। हाँ, ऐसा नहीं है अब ये सेम टॉपिक तो नहीं आएगा, मतलब ऐसा नहीं है कि डिट्टो यही वाला आपको नेक्स्ट में भी दे देगा। English है इसमें तो कितने सारे टॉपिक बन सकते हैं, हज़ारों, ठीक है। तो कोई भी आएगा आप लिख पाओगे आराम से, आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लिखना चाहते हैं तो the importance of daily exercise ये भी लिख देते, पहले ये लिख देते कि एक्सरसाइज होता क्या है, है ना, उसके बाद आप कौन सा एक्सरसाइज करते हो, ठीक है।
उस एक्सरसाइज से क्या क्या फ़ायदा होता है, उससे आपके ऊपर क्या इफेक्ट हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप लिख देते कितने तरह के एक्सरसाइज होते हैं, उन सब एक्सरसाइज को करने से क्या क्या होता है, उनके बारे में भी हल्का हल्का दे देते। तो 200 वर्ड्स को मुश्किल होता क्या, 300 भी लिख सकते थे, 400 भी लिख देते, है ना। तो यही था, ऐसा देख लीजिए यहाँ पे। और अगर आप लोग को ये वाला पूरा पीडीएफ चाहिए होगा ना, feg02 का June 2023 का पीडीएफ अगर चाहिए होगा तो आप मेरे को इंस्टा पे मैसेज कीजिए, इंस्टा का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, मैंने, आ, फर्स्ट वीडियो में भी बता दिया था। लिखिएगा ज़रूर feg02 का June 2023 का, या फिर ऐसा कर दीजिएगा कि ये वाला वीडियो का लिंक कॉपी करके आप मेरे को इंस्टा पे ऐसे सेंड कर दीजिएगा, बोलिएगा ये वाला पीडीएफ दे दो, तो मैं आराम से दे दूँगा बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। फ्री पीडीएफ नहीं है, पेड पीडीएफ है, यहीं पे बता दिया हूँ मैं। तो अगर आपको चाहिए होगा तो इसी सोच से आइएगा कि पेड पीडीएफ है, ठीक है। तो वहाँ पे आप आओगे, मेरे को मैसेज करोगे, मैं लिख दूँगा, ठीक है, ये वाला दे दूँगा, देख लीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, आशा करते हैं वाला वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं ये पूरा पढ़ के नहीं सुना रहा हूँ क्योंकि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ऐसी वीडियो रोक के पॉज करके देख लीजिए, लेकिन मैं पूरा रीड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कुछ ये ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा एक तरह से आप लोग का भी, ठीक है। तो आशा करते हैं हमारा वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।